Hello everyone, we have question is the proposition the pro, proposition P implies negation of P and negation of P and negation Q is equal to हम करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जैसे हमें पता है कि अगर P implies में Q लिखा होता है तो इसको हम यहाँ पे क्या राइट डाउन कर सकते होता है निगेशन ऑफ होता है P और क्या क्यूब होता है। और एक प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर हमें क्या दिया हो कि निगेशन, जैसे यहाँ पे क्या दे रखा है, निगेशन में क्या दिया है, P दिया है, और में क्या निगेशन Q दिया है, इसको हम ऐसे क्या राइट डाउन कर सकते हो जाएगा यहाँ से क्या निगेशन में हो जाएगा क्या P and में Q आ जाएगा। इसको हम कुछ इस तरीके से राइट डाउन करें। तो अब हम क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन में हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा कि ये यहाँ पे इस पहले इसको इम्प्लाइज को सिंप्लीफाई करें, जब यहाँ से इम्प्लाइज सिंप्लीफाई करें तो हो जाएगा P और हो जाएगा यहाँ से क्या दिस इज निगेशन ऑफ हो जाएगा P and negation of क्या Q आ जाएगा। तो अब यहाँ पे इसको हम सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करते हैं कि इस फॉर्मूले को यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो यहाँ से जब हम निगेशन कॉमा ले लेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा P एंड हो जाएगा क्या P एंड में क्या निगेशन ऑफ Q आ जाएगा। निगेशन ऑफ Q इसको हम इस तरीके से राइट डाउन कर सकते हैं। तो फिर यहाँ से क्या आ जाएगा, ये इसकी वैल्यू हो जाएगी, यहाँ से हो जाएगा दिस इज निगेशन ऑफ हो जाएगा यहाँ से क्या P एंड में क्या निगेशन Q, इसको हम इस तरीके से राइट डाउन कर सकते हैं क्योंकि जब इसको यहाँ पे हम सिंप्लीफाई करें तो क्या आ जाएगा यहाँ से P एंड में P होगा और एंड क्या आ जाएगा यहाँ से P एंड में निगेशन Q होगा। तो जैसे यहाँ पे क्या ये भी ट्रू होगा, ट्रू तब ट्रू होगा, फॉल्स होगा मतलब कि P ही आने वाला है, तो इसका इंटरसेक्शन इसके अकॉर्डिंग चेंज होगा। तो हम यहाँ से डायरेक्टली इसको इस तरीके से राइट डाउन कर सकते हैं। फिर जब सिंप्लीफाई करें तो यहाँ क्या हो जाएगा निगेशन ऑफ हो जाएगा P और हो जाएगा दिस इज निगेशन ऑफ क्या निगेशन क्यूब आ जाएगा। तो फाइनल वैल्यू हमें यहाँ पे क्या फाइंड आउट हो जाएगी, this is negation of P और क्यूब आ जाएगा, निगेशन ऑफ P और Q मीन्स यहाँ से इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।